नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं prabhat chitrakatha की एक और मज़ेदार comics, BANDAR BNA RAJKUMAR। BANDAR BNA RAJKUMAR, कथानक वीरेंद्र मोहन, चित्रांकन RAGHUBEER ARTS CREATOR, संपादक मनीष जैन। काशी के राजा रामचंद्र के पुत्र जितेंद्र की राज्य के दीवान के पुत्र वीरसेन से गहरी मित्रता थी। एक दिन, राजकुमार, मैं कुछ दिन के लिए बाहर जा रहा हूँ। मित्र, तुमने अचानक बाहर जाने का फैसला कैसे कर लिया? दीवान पुत्र ने बाहर जाने का कारण बताया। मेरे पिता ने बचपन में ही मेरी शादी शांति नाम की लड़की से कर दी थी। अब मेरे पिताजी की इच्छा है मैं अपनी पत्नी को ले आऊं। तुम्हारा अकेले जाना उचित नहीं है, हम भी तुम्हारे साथ इस सफर पर चलेंगे। मैं भी यही चाह रहा था। क्या महाराज आपको राज्य से बाहर जाने की आज्ञा देंगे? पिताजी महाराज से हम अनुमति ले लेंगे, तुम सफर की तैयारी करो, जैसी तुम्हारी इच्छा। अगले दिन दोनों मित्र घोड़ों पर सवार होकर सफर पर निकल पड़े। राजकुमार, इन सामान्य कपड़ों में तुम्हें कोई भी नहीं पहचानेगा। मैं भी यही चाहता हूँ। दिन भर के सफर के पश्चात हमारे घोड़े थककर चूर हो चुके हैं, अब हमें पड़ाव डाल लेना चाहिए। ठीक कहते हो। वीरसेन ने घोड़ों को चरने के लिए छोड़ दिया। राजकुमार, आप यहीं पर रुककर मेरा इंतजार करें, मैं भोजन हेतु फल तोड़ लाता हूँ। वीरसेन जंगल में चला गया। मैं भी थोड़ा बहुत इधर उधर घूमकर देख लूं। राजकुमार कुछ दूर जाने के बाद मार्ग से भटक गया। मैं जंगल में भटक गया हूँ, मेरा मित्र लौटने पर मुझे न पाकर परेशान हो जाएगा। भूख से परेशान राजकुमार को फलों से लदा एक वृक्ष दिखाई देता है। इस पेड़ से फल तोड़कर अपनी भूख मिटाऊं। राजकुमार वृक्ष से फल तोड़कर खाने लगता है। इस फल का स्वाद विचित्र है, कहीं यह मुझे हानि न पहुंचा दे। फल खाते ही राजकुमार की आकृति बंदर के समान बन गई। प्रभु, यह कैसी माया है? मैं मानव से बंदर कैसे बन गया? यह कैसे संकट में फंस गया? अब कोई भी यकीन नहीं करेगा कि मैं राजकुमार हूँ। कुछ दूर चलने पर राजकुमार को समाधि लगाए एक योगी दिखाई देता है। चलकर इस योगी से बात करूं, शायद यह मेरे दुख दूर कर दे। बंदर बना राजकुमार योगी के सामने बैठ जाता है। योगी का ध्यान टूटते ही मैं उससे अपनी कथा कहूँगा। कुछ समय पश्चात योगी का ध्यान भंग होता है। यह बंदर भूखा लगता है, कुटिया से लाकर कुछ फल इसे खाने को दे दूं। इसी समय राजकुमार बोल उठता है, योगी राज, मैं एक मुसीबत का मारा प्राणी हूँ। ऐ, तुम तो मनुष्य के समान बोल रहे हो। बंदर को मानव के समान बोलते देखकर योगी हैरान हो जाता है। तुम कौन हो? बंदर होकर मनुष्यों की भांति बोल रहे हो? मैं काशी के राजा का पुत्र जितेंद्र हूँ। अपने मित्र वीरसेन के साथ इस जंगल में मैंने पड़ाव डाला। राजकुमार सारा वृत्तांत बता देता है। उस वृक्ष के फल को खाते ही मैं मानव से बंदर बन गया हूँ। योगी इस भेद को समझ जाता है। राजकुमार, तुमने मायावी वृक्ष का फल खा लिया है, इसी कारण तुम्हारी यह दशा हो गई है।
योगीराज, यह कैसा भेद है? योगी राजकुमार को बताता है, एक विशेष ग्रह के उदय होने पर इस वृक्ष के फलों में यह प्रभाव आ जाता है। तुमने ऐसी ही ग्रह दशा में फल तोड़कर खाया है। अब क्या शेष जीवन मुझे बंदर ही बने रहना पड़ेगा? नहीं, छह माह पश्चात जब ग्रह अस्त होगा तो यह प्रभाव भी समाप्त हो जाएगा। बंदर रहते तुम्हारे अंदर विपुल शक्ति रहेगी। राजकुमार यह सुनकर निराश हो जाता है। योगीराज, क्या अन्य कोई उपाय है? यह विधाता का खेल है राजकुमार, इस भेद को समझना कठिन है। योगी को प्रणाम करके राजकुमार चल पड़ता है। अब मुझे छह माह तक बंदर के रूप में जीवन गुजारना होगा। इधर वीरसेन जब वापस आता है, अरे राजकुमार कहाँ चले गए? मैंने तो उनसे यहीं पर रुकने को कहा था। वीरसेन अपने मित्र को खोजने निकल पड़ता है। मैं तो तलाश करते करते थक चुका हूँ, कहीं मेरे मित्र को किसी हिंसक पशु ने तो नहीं मार डाला। तभी BANDAR BNA RAJKUMAR को वीरसेन नजर आ जाता है। अरे यह तो मेरा मित्र वीरसेन है, मुझे न पाकर परेशान हो रहा है। राजकुमार अपने मित्र के पास पहुंचता है। हैं, यह बंदर मेरे पास क्यों आ गया है? वीरसेन, मैं तुम्हारा मित्र राजकुमार हूँ। बंदर को मनुष्य के समान बोलते देखकर वीरसेन चकित रह जाता है। यह कोई प्रेत है जो बंदर का रूप धरकर मुझे धोखा देना चाहता है। तुम तो बंदर हो, कैसे तुम मेरे मित्र हो सकते हो? राजकुमार अपने मित्र को सारा वृत्तांत बता देता है। इस तरह मनुष्य से मैं बंदर के रूप में आ गया। राजकुमार, यह तो बहुत बुरा हुआ। अब मैं महाराज को तुम्हारे बारे में क्या कहूँगा? एक योगी ने मुझे बताया है कि छह माह बाद मेरा पुराना रूप वापस आ जाएगा। मित्र, अब मेरे लिए क्या आदेश है? राजकुमार उससे कहता है, अब मैं बंदर के रूप में तुम्हारे साथ चलूंगा, जैसी तुम्हारी इच्छा। कुछ समय पश्चात दोनों चल पड़ते हैं। अभी हमें काफी सफर तय करना है। मैं जानता हूँ। चार दिन के सफर के पश्चात, मित्र, वह देखो सामने राजगढ़ का किला है, यही हमारी मंजिल है। यहाँ तक तो सकुशल आ गए। राजगढ़ के किले में वह प्रवेश कर जाते हैं। अब मैं आगे खामोशी रहूंगा, तुम भी मेरा भेद किसी को मत बताना। ऐसा ही होगा। वीरसेन एक व्यक्ति को रोककर पूछता है, क्यों भाई, दीवान चमनलाल की हवेली किस तरफ है? युवक, तुम इस नगर में अजनबी लगते हो, इसीलिए तुम दीवान जी की हवेली का पता पूछ रहे हो। वह इस व्यक्ति को बताता है, मैं चमनलाल जी का संबंधी हूँ, बहुत दूर से सफर करके उनसे मिलने के लिए चला आ रहा हूँ। आओ, मैं तुम्हें दीवान जी की हवेली तक छोड़ आता हूँ। वीरसेन उस व्यक्ति के साथ चल पड़ता है। तुम्हारे पास यह बहुत अच्छा बंदर है। यह बंदर नहीं बल्कि मेरा मित्र। दीवान की हवेली तक पहुंचाकर वह व्यक्ति चला गया। मित्र, ससुराल तक तो आ पहुंचे, अब मैं मुंह से एक शब्द भी नहीं कहूंगा। वीरसेन अपने आगमन की सूचना सेवक से अंदर भेजता है हवेली में। मालिक, काशी से वीर सिंह नाम का युवक आया है। अहो भाग्य, वह तो हमारा दामाद है।
दीवान चमनलाल अपने दामाद को सम्मान के साथ अंदर ले आए। बेटे, मुझे तुम्हारे पिता का संदेश मिल गया था, अब तुम आराम करो। आप अपनी बेटी को कब विदा करेंगे? अगर तुम्हें जल्दी है तो दो दिन बाद हम बेटी को तुम्हारे साथ भेज देंगे। उधर पति के आने की सूचना शांति को भी मिल गई। हम्म, अब यह भी मेरे रंग में भंग डालने आ पहुंचा है। मेरा बस चले तो इसे जहर खिला दूं। वीरसेन ने भोजन के समय पहले अपने मित्र बंदर को खिलाया, फिर खुद भोजन किया। रात्रि को दामाद जी, आपके सोने का इंतजाम बिटिया के कक्ष में किया गया है। मेरे मित्र बंदर के लिए क्या व्यवस्था की है? यह तो बहुत सीधा बंदर है, किसी से कुछ नहीं कहता, यहीं हवेली में पड़ा रहेगा। वीरसेन अपनी पत्नी के कक्ष में पहुंचा। क्या आप सचमुच मुझे अपने साथ ले जाएंगे? हाँ, मेरे पिता की यही आज्ञा है। सेवक आकर पति पत्नी को दूध दे जाता है। तुम मेरे आने से उदास क्यों हो गई हो? तुम्हें तो खुश होना चाहिए। जी हाँ, मैं बहुत खुश हूँ। अब यह सो जाए तो मैं चुपके से अपने प्रेमी से मिलाऊं। वीरसेन सफर के कारण थका हुआ था, उसे नींद आने लगी। थकान के कारण शरीर टूट रहा है। आप शैया पर आराम कीजिए, मैं आपके पैर दबाती हूँ। वीरसेन शैया पर लेट गया। शांति उसके पैर दबाने लगी। मेरा प्रेमी इंतजार कर रहा होगा, यह अभी सोए भी नहीं। वीरसेन को गहरी नींद आ गई। यह तो सो गए। शांति सैया से नीचे उतर आई। अब मैं श्रृंगार करके अपने प्रेमी से मिलने जा सकती हूँ। शांति ने सोलह श्रृंगार किया और आहिस्ता से कक्ष से बाहर निकली। इस समय हवेली में सभी सोए पड़े हैं। मैं प्रति रात्रि की तरह आज भी पिछले दरवाजे से निकल जाऊंगी। पास ही अन्य कक्ष में राजकुमार मौजूद था। आज मेरी आंखों की नींद जाने कहाँ चली गई है। सारी हवेली के लोग सोए पड़े हैं। मैं बाहर घूम कर देख लूं। इसी समय शांति कक्ष के दरवाजे से सामने गुजरती हुई नजर आती है। यह सुंदर नारी रात्रि के समय सज संवर कर कहाँ जा रही है? राजकुमार अपने मन में विचार करता है, यह सुंदरी अवश्य ही मेरे मित्र की पत्नी है, मुझे इसका पीछा करना चाहिए। वह कक्ष से बाहर आता है, उसे गैलरी में शांति आगे जाती हुई दिखाई दे जाती है। इसके पीछे जाकर ही मुझे पता चल सकता है कि यह कहाँ और क्यों जा रही है। शांति अपने को छिपाती हुई हवेली के पीछे द्वार की तरफ को आती है। आज मुझे हवेली से निकलने में बहुत देर हो गई है, मेरा प्रेमी इंतजार कर रहा होगा। राजकुमार भी उसके पीछे छिपकर आ रहा था। अरे, यह तो हवेली से बाहर जा रही है, अवश्य ही इसके पीछे कोई भेद है। हवेली से निकलकर शांति मरघट को जाने लगती है। इस औरत का अवश्य दिमाग खराब हो गया है। रात्रि के समय मरघट में किसी से क्या काम? मरघट में एक झोपड़ी के निकट पहुंचकर शांति रुक जाती है। मेरे प्रेमी को क्या पता होगा कि मैं कितने कष्ट उठाकर यहाँ तक आई हूँ। इस झोपड़ी में शांति का प्रेमी साधु रहता था। वह शांति के आने का इंतजार कर रहा था। बेवकूफ़ अभी तक नहीं आई, आज मैं उसे इस बात की सजा अवश्य दूंगा। इसी समय शांति झोपड़ी में प्रवेश करती है। प्रीतम, मैं आ गई।
साधु उसे देखकर क्रोधित हो जाता है। दुष्टा, आज तुझे आने में इतनी देर कैसे हो गई? मैं क्षमा चाहती हूँ, आज मेरा पति मुझे लेने आ गया। उसकी सेवा में लगे रहने के कारण मैं समय पर नहीं आ सकी। बाहर खड़ा राजकुमार झांक कर अंदर का दृश्य देख रहा था। यह औरत तो अपने पति से विश्वासघात करके इस साधु के पास आई है। साधु का क्रोध कम न हुआ। कुल्टा, तुझे हमसे ज्यादा अपने पति का ध्यान है। हम तुझे ऐसी सजा देंगे कि तू किसी को भी मुंह दिखलाने योग्य न रहे। मुझे क्षमा कर दो। क्रोध से भरे साधु ने तलवार से शांति की नाक काट ली। धोखेबाज, तेरी यही उचित सजा है, अब चली जा, वरना तेरी गर्दन काट दूंगा। नीच, तूने यह क्या किया? राजकुमार को यह देखकर बहुत क्रोध आया। अरे, इस पथभ्रष्ट साधु ने तो इस औरत की नाक काट ली। शांति रोती हुई झोपड़ी से बाहर चली जाती है। अब मैं इस रूप में अपने पति के पास कैसे जाऊंगी? इधर राजकुमार ने भी फैसला कर लिया, इस ढोंगी साधु को मैं सजा दूंगा। वह झोपड़ी में प्रविष्ट हुआ। अरे, यह बंदर यहाँ कैसे आ गया? तू साधु के रूप में शैतान है। हैं? यह बंदर तो मनुष्यों के समान बोलता है। तूने एक असहाय नारी पर हथियार चलाकर कायरता का परिचय दिया है। विचित्र बंदर, तू मुझे मनुष्यता का पाठ पढ़ाएगा? मैं पापियों को दंड देना भी जानता हूँ, तू बंदर होकर मुझे दंड देगा? साधु हंसता है। जा, अपनी खैरियत चाहता है तो यहाँ से भाग जा, वरना वरना तू क्या कर लेगा? साधु राजकुमार को धमकी देता है, मैं इसी तलवार से तेरे शरीर के टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। ऐसा लगता है तेरे सिर पर मौत नाच रही है पापी। साधु तलवार उठाता है। मूर्ख बंदर, अब मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। इसी समय राजकुमार बने बंदर की पूंछ साधु के तलवार वाले हाथ पर जा लपटी। आह, मेरी कलाई! राजकुमार ने तलवार को फुर्ती से उठा लिया। हे प्रभु, मेरी इस दुष्ट आत्मा से रक्षा कर। तूने साधु होकर पापियों जैसा आचरण किया है, तुझे जीने का कोई अधिकार नहीं है। राजकुमार ने तलवार का प्रहार किया। आह, मरा! दुष्ट, यही तेरा दंड है। मृत साधु के राजकुमार ने चार टुकड़े कर दिए। इस पापी को अपने किए की सजा मिल गई। उधर मरघट से निकलकर शांति सोचने लगी, मैं घर पर जाकर क्या बताऊंगी? अब तो मेरा पति भी मुझे दुत्कार देगा। सहसा उसे एक विचार सूझा, हाँ, यही ठीक रहेगा। मेरे पति ने आकर ही मुझे इस मुसीबत में डाला है। मैं अपनी नाक काटने का आरोप उसी पर लगा दूंगी। शांति ने अंदर जाते समय द्वार को भी अंदर से बंद कर दिया था। राजकुमार जब वापस आया तो, ओह, यह दरवाजा तो अंदर से बंद है, हवेली की दीवार पर भी चढ़ना कठिन है। राजकुमार फैसला करता है, रात बिताने के लिए पास के बगीचे में चला जाता हूँ। उधर शांति चलती हुई अपने कक्ष में जा पहुंची। यह बेवकूफ सोया हुआ है, अब मुझे शोर मचा देना चाहिए। अरे कोई दौड़ो, मुझे बचाओ, मेरा पति मेरी नाक काट रहा है।
इस शोर को सुनकर हवेली में सभी जाग जाते हैं। बिटिया रानी खतरे में है, दामाद जी उनकी नाक काटने पर उतारू हैं। पत्नी की पुकार को सुनकर वीरसेन भी जाग गया। क्या हुआ? तेरी नाक किसने काट दी? बचाओ, मेरा पति मुझे मार रहा है। दीवान चमनलाल तथा हवेली के सेवक भी इधर आ जाते हैं। बेटी, तेरी यह दशा। पिताजी, इस दुष्ट ने मेरी नाक काट ली। मैं निर्दोष हूँ, मुझ पर झूठा आरोप लगाया जा रहा है। दीवान अपनी बेटी की यह दशा देखकर क्रोधित हो जाता है। पापी, तूने मेरी बेटी की यह दुर्दशा की है, मैं अभी तुझे सिपाहियों को सौंपता हूँ। मैंने कुछ नहीं किया, मेरा कोई दोष नहीं है। तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।